Welcome friends in healths rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे फिस्टुला में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, मैं बताना चाहूँगा फिस्टुला होता क्या है। फिस्टुला में क्या होता है कि गुदा के अंदर जो होता है एक अलग सी ओपनिंग हो जाती है और उस ओपनिंग के ज़रिए क्या होता है कि जो पानी जो होता है, पस वगैरह होता है और काफ़ी बार लैट्रिन वगैरह जो होती है वो बाहर आ जाती है। और शुरुआत में क्या होता है, इस तरीके से एक फोड़ा सा बन जाता है और इसमें काफ़ी दर्द होता है, सूजन होती है और जब ये फूटता है तो इसमें से पस सेल्स निकलते हैं तथा जो मल का कुछ पार्ट भी निकलता है। अब अगर हम बात करें कि फिस्टुला में क्या चीज़ नहीं खाना चाहिए, तो पहले मैं बताना चाहूँगा फिस्टुला में ये चीज़ें साबुत नहीं खाना चाहिए, जैसे कि अमरूद। अमरूद के अंदर जो बीज होता है ये क्या करता है कि ये हो सकता है कि जो इसकी जो ओपनिंग होती है फिस्टुला की उसके अंदर अटक जाए। इसकी वजह से क्या होता है, पस सेल्स वगैरह जो होते हैं वो सही से निकल नहीं पाता है, इसकी वजह से काफ़ी दर्द हो सकता है और ये फिस्टुला जल्दी जल्दी भर सकता है। उसी तरीके से ज़ीरा होता है, क्यूमिन, वो भी क्या होता है कि इसमें अटक सकता है इस ओपनिंग में, जिसकी वजह से आपको काफ़ी दर्द महसूस हो सकता है। उसके अलावा जो सौंफ होती है वो भी अटक सकती है और दर्द हो सकता है। उसके अलावा साबुत धनिया, राई या फिर लाल मिर्च वगैरह या फिर जो बैंगन का बीज होता है, ये भी क्या कर सकते हैं कि उसमें अटक सकते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है आपको काफ़ी दर्द महसूस हो सकता है और आपका जो फिस्टुला है बार बार भर सकता है तथा आपको असहनीय दर्द सहना पड़ सकता है। उसके अलावा आपको अन्य सावधानियां भी बरतनी है, जैसे कि आपको एक बार में ज़्यादा भोजन नहीं करना है और आपको याद रखना है कि जब भी आपने ज़्यादा भोजन करा उसके तुरंत बाद आपको नहीं सोना है और आपको ज़्यादा मसालेदार और नमकीन खाद्य पदार्थों से बचना है, क्योंकि ये सूजन को बढ़ाते हैं। साथ में ये आपको जब भी लैट्रिन लगे तो उसको लैट्रिन करने ज़रूर जाएं, उसको रोके नहीं। और आपको ये भी याद रखना है कि भोजन करते वक्त आपको ज़्यादा पानी नहीं पीना है, क्योंकि इससे क्या होगा, आपका जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है बढ़ जाएगा। उसके अलावा आपको ये भी चीज़ याद रखनी है कि फिस्टुला में आप क्या खा सकते हैं। फिस्टुला में आप सभी तरीके के फल खा सकते हैं, जैसे कि आड़ू, कीवी फ्रूट्स, खरबूजा, एप्रिकोट, नींबू, नींबू का पानी, संतरा, संतरे का जूस, इसके अलावा आंवला और शहतूत वगैरह ये आप खा सकते हैं। इससे आपको काफ़ी हद तक मदद मिलेगी। उसके अलावा आप अन्य चीज़ें जैसे कि सभी तरीके के अनाज जैसे कि गेहूं, और उसके अलावा चावल आप खा सकते हैं। उसके अलावा दालें होती हैं वो भी आप खा सकते हैं। उसके अलावा सब्जियां, सभी प्रकार की सब्जियां, हरे पत्तेदार सब्जियां वो भी आप खा सकते हैं। दूध और दूध के उत्पाद भी आप ले सकते हैं। उसके बाद मांस, मछली और अंडा भी आप ले सकते हैं, बट आपको इसको लिमिटेड मात्रा में लेना है। साथ में आपको याद रखना है कि आपको पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है और अपनी डाइट में फाइबर का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना है। फाइबर डाइट के लिए आप मेरा वीडियो देख सकते हैं।
और आपको याद रखना है, यदि आपकी गुदा में ज़्यादा खुजली हो तो उसको ज़्यादा खुजलाए नहीं, उसकी जगह पे आप एनोवेट क्रीम जब भी आप लैट्रिन को जाते हैं तो लैट्रिन जाने के बाद में आप उसको लगा सकते हैं। उसके अलावा शील्ड क्रीम भी होती है जो आप उसको दिन में कम से कम दो बार लगाएंगे तो इससे क्या होगा कि आपको काफ़ी हद तक इसमें जो होगा मदद मिलेगी। सो इससे रिलेटेड अगर आपकी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। With this, thank you very much for watching Healths Rainbow.